हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Hope all of you are fine. आज हम करते हैं चैप्टर थ्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बच्चे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, two x plus three y is equal to eleven and two x minus four y is equal to minus twenty four. Find value of m. हमें ये हमारे पास दो पॉलिन यहाँ पर इक्वेशन दी गई है बच्चे, और यहाँ पर क्या है उनके, हमें उनकी एम की वैल्यू निकालनी है, और एम किसके इक्वल है, y is equal to m x plus three. इन्होंने यहाँ पे एक और इक्वेशन दी है कि वाई जो है वो एम एक्स प्लस थ्री के इक्वल है। तो यहाँ से हम देखिए बच्चे इसको हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास दो इक्वेशंस आ गई हैं, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, आसानी से इसे सब्सटीट्यूशन मेथड से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है हमारे पास, two x plus three y is equal to eleven. तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। जिस, जिसकी वैल्यू निकाली जाती है बच्चे उसको यहाँ रखो, बाकी दूसरी सारी चीज़ों को उधर ले जाओ। टू एक्स हमने यहाँ रख लिया, इलेवन थ्री वाई यहाँ पर है, प्लस का इधर इधर ले आते हैं तो माइनस का। अब सिर्फ एक्स की वैल्यू चाहिए हमें, तो इसके साथ टू है उसको इधर ले आते हैं, तो x is equal to eleven minus में थ्री वाई अपॉन में टू। ये आ गई हमारे पास हमारी एक्स की वैल्यू। इसको हम नेमिंग कर देते हैं बच्चे नंबर वन। <coughs> अब देखिए सेकंड इक्वेशन क्या है हमारे पास यहाँ पे, two x minus four y is equal to minus twenty four. तो यहाँ पे हमारे पास जो सेकंड इक्वेशन है वो हम लिख लेते हैं minus four y is equal to minus twenty four. तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं बच्चे, क्योंकि हमारे पास इक्वेशन है, एक्स की वैल्यू हम निकाल चुके हैं। यहाँ पर जब एक्स की वैल्यू पुट होगी तो हमारे पास सिर्फ एक ही वेरिएबल बचेगा वाई, तो निकालने में ईजी हो जाएगा हमें। Eleven minus three y upon में टू, और क्योंकि ये टू एक्स है तो टू एक्स के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर टू, और ये एक्स की वैल्यू ये है, माइनस में four y equal to minus में ट्वेंटी फोर। यहाँ से क्या हो गया, देखिए टू अपॉन में यहाँ पर मल्टीप्लाई में कैंसिल आउट हो गया, तो इलेवन माइनस में three y minus four y equal to minus में twenty four. Eleven minus minus plus होते हैं और साइन माइनस का, तो हम यहाँ लिख सकते हैं इलेवन माइनस में सेवन वाई, यहाँ पर माइनस में ट्वेंटी फोर। यहाँ से क्या करेंगे, वाई वाला पोर्शन, क्योंकि अब हमें वाई की वैल्यू चाहिए, एक ही वेरिएबल हमें दिख रहा है इस इक्वेशन में वाई, तो यहाँ से हम वाई की वैल्यू इजीली निकाल लेंगे। तो वाई वाले पोर्शन को हम यहाँ रखते हैं, अदर टर्म्स को दूसरी साइड ले जाते हैं, तो minus seven y minus twenty four, eleven plus का है इधर ले आते हैं तो माइनस का eleven, minus seven y minus minus plus हो जाएंगे, साइन माइनस का, दोनों को प्लस कर देते हैं, माइनस थर्टी फाइव आ गया। अब देखिए ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, तो वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं, माइनस थर्टी फाइव अपॉन में माइनस में सेवन, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो y is equal to यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा फाइव। तो हमारे पास y की वैल्यू क्या आ गई बच्चे, फाइव। अब फाइव को हम क्या कर सकते हैं, फर्स्ट या सेकंड इक्वेशन आपके पास जो भी है उसमें आप पुट कर दीजिए, क्योंकि उससे क्या हो जाएगा, आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। तो जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन है यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम y की वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी। तो इसको हम कर देते हैं put the value of y in first equation. First equation में हम इसे पुट करते हैं तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है हमारे पास, x is equal to eleven minus three y upon में टू। ये इक्वेशन है बच्चे हमारे पास, एज it is हम इसमें पुट करके काम करते हैं। तो इलेवन माइनस थ्री, वाई की वैल्यू फाइव अपॉन में टू, तो x equal to eleven minus fifteen upon में टू। तो इलेवन माइनस फिफ्टीन करेंगे, minus four upon two cancel out हो गया, तो यहाँ पर आ गया माइनस टू, यानी x की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस टू। अब हमारे पास x की वैल्यू भी आ गई है और y की वैल्यू भी आ गई है। तो जब हमारे पास दोनों की वैल्यू आ गई, हमें किसकी निकालनी थी बच्चे, इन्होंने हमसे क्या कहा था, y is equal to हमें वैल्यू निकालनी थी y is equal to m x plus में थ्री। तो m हमें निकालना है, हमें नहीं पता है, हम एज it is m लिख लेते हैं और y की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर फाइव आई है, वो इसके नीचे रख देते हैं। x की वैल्यू कितनी आई है, माइनस टू, वो यहाँ रख देते हैं, प्लस में थ्री, तो y is equal to minus two m plus में थ्री। तो यहाँ से माइनस टू एम को हम यहाँ रखते हैं और फाइव माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा हमारे पास, क्योंकि प्लस का थ्री इधर आएगा माइनस हो जाएगा, फाइव माइनस थ्री करेंगे तो टू माइनस टू एक्स, और एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, टू, ये माइनस टू इसके साथ मल्टीप्लाई में इधर ले आते हैं तो डिवाइड में चला जाएगा, कैंसिल आउट हो गया, तो x equal to minus one. ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई है। सॉरी यहाँ पर m चल रहा था ना बच्चे, मैंने x लिख दिया यहाँ पर, देखिए ऊपर m है, तो यहाँ पर हमें m की वैल्यू निकालनी थी, तो m की वैल्यू आ गई है हमारे पास माइनस वन। तो ये हमारा आंसर है बच्चे। अब देखिए इसका सेकंड क्वेश्चन क्या है, सेकंड क्वेश्चन है difference between two numbers is twenty six. दो नंबर का डिफरेंस जो है वो उन्होंने दे दिया है <coughs> यहाँ पर कितना है twenty six, and one number is three times the other, और जो पहला नंबर है वो दूसरे नंबर का थ्री टाइम्स है। फाइंड देम, तो आपको वे दोनों नंबर्स जो हैं वो आपको निकालने हैं। तो देखिए कैसे करेंगे।
क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे हम मान के चलते हैं बच्चे, दो नंबर्स को हम यहाँ पे सपोज कर लेते हैं। लेट नंबर बी कौन कौन से हैं, एक्स एंड वाई, और इन दो नंबर्स में क्योंकि हमें एक को ना मानना पड़ेगा कि कौन सा बड़ा है। आप कोई भी एक बड़ा ले सकते हो, या तो एक्स ले सकते हो या वाई ले सकते हो। हम यहाँ पर मान के चल रहे हैं कि एक्स हमारे पास बड़ा है वाई एंगल से, तो जो एंगल हमारे पास बड़ा होगा उसको हम पहले लिखेंगे, क्योंकि इन्होंने क्या बोला कि difference between two numbers twenty six, दो नंबर्स का डिफरेंस जो है वो ट्वेंटी सिक्स है, तो पहले तो बड़ा नंबर लिखा जाएगा, यानी एक्स माइनस वाई वो कितना हो गया हमारे पास ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो x is equal to twenty six minus का वाई है, इधर ले आते हैं तो प्लस का वाई, ये हमारे पास आ गया। एक्स की वैल्यू आ गई है हमारे पास बच्चे। अब जब हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई है तो इस वैल्यू को हम क्या कर, हम क्या करते हैं, इसमें पुट कर लेते। अभी सेकंड इक्वेशन तो हमारी बनी नहीं, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन और बना देते हैं। दूसरी बात उन्होंने क्या बोली है, and the one number is three times the other. First एक नंबर जो है, जो भी इनमें से हम फन पहला नंबर है वो दूसरे का तीन गुना है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं x is equal to three y, कि जो x है वो थ्री वाई के इक्वल है हमारा। ठीक है बच्चे, तो जब x हमारा थ्री वाई के इक्वल है और x की वैल्यू हमारे हमारे पास यहाँ पर ये है, इसको हम नेमिंग कर देते हैं नंबर वन, और x की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं, put the value of x। तो x की वैल्यू कितनी है, twenty six plus y equal to three y. तो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स और थ्री वाई, वाई को हम दूसरी तरफ ले जाते हैं, यहाँ पर प्लस है, इधर ले आएंगे तो माइनस, यहाँ पे बच गया टू वाई ट्वेंटी सिक्स। तो y की वैल्यू निकालना है, ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में है y के साथ, इधर ले आते हैं तो डिवाइड में हो जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्सटीन। तो y की वैल्यू हमारे पास आ गई बच्चे, y is equal to thirteen. हमारे पास हमें यहाँ से y की वैल्यू मिल गई है। अब जब हमें y की वैल्यू मिल गई है तो हम क्या करते हैं, हम इसको जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन आई है उसमें पुट कर देते हैं, वहाँ से हमारे पास x की वैल्यू भी आ जाएगी। देखिए, put the value of y in first equation. तो फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास क्या है बच्चे, हमारी x is equal to twenty six plus में y, ये हमारी इक्वेशन है। यहाँ पर हम y की वैल्यू पुट कर देते हैं, ट्वेंटी सिक्स प्लस में थर्टीन, ये हमारी y की वैल्यू है। तो x equal to दोनों को प्लस करते हैं, three plus six nine, two plus one three. तो x की वैल्यू हमारे पास यहाँ क्या आ गई है, थर्टी नाइन। तो यही दोनों हमें निकालने थे बच्चे, x और y की वैल्यू हमारे पास क्या क्या आ रही है, x है थर्टी नाइन और y हमारे पास थर्टीन। तो ये दोनों हमारे वैल्यूज़ हैं। अब देखिए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चे, The larger of two supplementary angles exceeds the smaller by eighteen. जो दो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं बच्चे हमारे पास, तो जो लार्जर है वो छोटे वाले से कितना बड़ा है, 18 डिग्री बड़ा है। देखिए बच्चे, इसमें सबसे पहले बात जानने वाली क्या है कि सप्लीमेंट्री एंगल्स कौन से क्या होते हैं। तो सप्लीमेंट्री एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जब दो एंगल्स का अगर हम सम करते हैं तो उनका सम 180 के इक्वल आए, वो होते हैं सप्लीमेंट्री एंगल्स। तो यहाँ पर उन्होंने बता दिया है कि दो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, इन्होंने यहाँ पे बोल दिया है कि दो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं और जो लार्जर एंगल है वो स्मॉलर वाले से कितना बड़ा, स्मॉलर वाले से कितना बड़ा है, 18। तो हम इसमें देखिए हमारे पास दो इक्वेशन ऐसे ही बन के तैयार हो जाएंगी। देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर भी लेट कर लेते हैं बच्चे, question number third, let the angles be X and Y. और हमें पता, हमने दोनों एंगल्स को एक्स और वाई माना है। हम साथ साथ ये भी बता दें, बता देते हैं कि एक्स जो है वो ग्रेटर देन है वाई। आप ये चीज़ बता दीजिएगा क्योंकि इसी के बेसिस पे हम काम करेंगे कि एक्स हमारा बड़ा एंगल है, उसी को हम पहले लिखते, लिखते हुए चलेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, दोनों एंगल्स सप्लीमेंट्री है, यानी दोनों एंगल्स का सम 180 होता है। तो हम कर सकते हैं x plus y equal to one eighty. हमारे पास ये इक्वेशन बन के आ गई। यहाँ से हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो हमारे पास आ गया 180 माइनस एक्स। एक्स को हम इधर ले गए, ये हमारी y की वैल्यू हो गई है। इसको हम नेमिंग कर देते हैं फर्स्ट इक्वेशन। अब दूसरी बात उन्होंने क्या बोली है बच्चे कि जो भी हमारा जो लार्जर एंगल है वो स्मॉलर एंगल से कितना बड़ा है, 18 डिग्री बड़ा है। तो यहाँ पे हमारा लार्जर एंगल एक्स है, हम यहाँ पर एक्स रखते हैं, स्मॉलर एंगल वाई, तो एक्स कितना बड़ा है इससे, 18। तो इसमें छोटे वाले एंगल में अगर हम 18 डिग्री प्लस कर देते हैं तो दोनों इक्वल हो गए। ये तो ऑलरेडी 18 डिग्री बड़ा था ना, तो हम छोटे वाले में 18 प्लस कर देते हैं। दोनों एंगल्स जो है अब हमारे पास इक्वल आ गए हैं। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, हमारे पास y की वैल्यू निकल चुकी है, अब y की वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं। Put the value of y, तो देखिए x as it is, y की वैल्यू क्या आई है हमारे पास 180 माइनस एक्स प्लस में 18, तो x equal to 180 और प्लस में 18, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा बच्चे, वन नाइन्टी एट, और ये माइनस एक्स है, इसको इधर ले आएंगे तो ये हो गया हमारे पास प्लस में एक्स। तो x plus x कितना हो जाएगा, two x is equal to one ninety eight.
तो x is equal to one ninety eight upon में टू, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन, टू नाइन जा एटीन, तो x की वैल्यू हमारे पास आ गई है बच्चे यहाँ पर नाइन्टी नाइन। यानी जो लार्जर एंगल है वो हमारा कितने डिग्री आ गया है, नाइन्टी नाइन डिग्री। अब हम जो इसका स्मॉलर एंगल है वो भी बच्चे निकाल सकते हैं, क्योंकि इसको हम क्या करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देते हैं। फर्स्ट इक्वेशन में यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू पुट करोगे, वन एट्टी में से इसे माइनस करेंगे तो आपके पास हम आपका वाई एंगल भी आ जाएगा। हम लिख देते हैं put the value of x in first equation. तो फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास क्या है बच्चे, y is equal to one eighty minus में x। तो यहाँ पर y is equal to one eighty minus x की वैल्यू क्या है, नाइन्टी नाइन, तो माइनस कर देते हैं यहाँ से, तो माइनस करेंगे तो ten minus nine one, seventeen बच गया है, seventeen minus nine eighty one. तो y की वैल्यू अब हमारे पास कितनी आ गई बच्चे यहाँ पर देखिए एटी वन। तो लार्जर एंगल हमारा एट नाइन्टी नाइन और स्मॉलर एंगल हमारे पास एटी वन, यानी x और y के जो एंगल्स हैं वो कितने कितने डिग्री हैं, नाइन्टी नाइन डिग्री और एटी वन डिग्री। ये हमारा आंसर है बच्चे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे Like करें, Share करें, Subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस करने से बच्चे मैं जो भी वीडियो डालूंगी आपके पास जब भी नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसको देख सकते हैं। Thank you for watching my video.